नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हम हाजिर हुए हैं एक नए वीडियो के साथ। और आज के इस वीडियो में हम लाए हैं कुछ objective questions जो nagpuri भाषा के हैं और आज उससे संबंधित जो टॉपिक है वो संज्ञा, यानी कि आज के इस वीडियो में हम nagpuri भाषा के संज्ञा से संबंधित कुछ objective questions का प्रैक्टिस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों पहला सवाल है, nagpuri में संज्ञा कर कई गो भेद होवेला? तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन ग पाँच। मतलब nagpuri भाषा में भी हिंदी की तरह संज्ञा के पांच भेद होते हैं। कौन कौन से भेद होते हैं? पहला है व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा, तीसरा समूहवाचक संज्ञा, चौथा है द्रव्यवाचक संज्ञा और पांचवा भाववाचक संज्ञा। क्वेश्चन नंबर दो, व्यक्तिवाचक संज्ञा कर उदाहरण है के? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ख स्वर्णरेखा। दोस्तों व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होता है? वैसा शब्द जिससे हमें किसी एक खास व्यक्ति का या किसी खास वस्तु का नाम का पता चलता है, उसको व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे यहाँ पर जो सही उत्तर है स्वर्णरेखा। स्वर्णरेखा कहने से हमें क्या पता चलता है? किसी एक खास नदी का नाम, सिर्फ एक ही नदी का नाम। क्वेश्चन नंबर तीन, रांची शब्द कौन प्रकार का संज्ञा है के? दोस्तों रांची क्या है? एक शहर का नाम है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ग व्यक्तिवाचक संज्ञा। क्वेश्चन नंबर चार, भाववाचक संज्ञा कर सही चुनाव करूँ। भाववाचक संज्ञा क्या होता है? किसी भी व्यक्ति या वस्तु की दशा या अवस्थिति को बताता है, उसको भाववाचक संज्ञा कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ख दुलार। क्वेश्चन नंबर पाँच, गोछा शब्द कौन प्रकार का संज्ञा है के? गोछा शब्द कौन प्रकार का संज्ञा है के? दोस्तों यदि आप nagpuri भाषा जानते हैं तो गोछा का मतलब क्या होता है ये भी पता होगा। गोछा मतलब कोई भी चीज़ों का गुच्छा। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन का समूहवाचक। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जातिवाचक संज्ञा कर उदाहरण है के? जातिवाचक संज्ञा कर उदाहरण है के? तो चारों ऑप्शन को ध्यान से देखिए, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन का घोड़ा। दोस्तों घोड़ा जो सही उत्तर है, इसका कारण क्या है? जैसे हम घोड़ा बोलते हैं तो इससे क्या हमें बोध होता है? दुनिया में जितने भी घोड़ा हैं उन सारे चीज़ों का बोध होता है, इसलिए इसको जातिवाचक संज्ञा कहा जाता है। दूध शब्द कौन प्रकार का संज्ञा है के? दूध शब्द कौन प्रकार का संज्ञा है के? दोस्तों दूध को क्या इसको गिना नहीं जा सकता है, इसको नापा जा सकता है, तो वो कौन सा संज्ञा हो जाएगा? ऑप्शन का द्रव्यवाचक संज्ञा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8, भाववाचक संज्ञा कर उदाहरण है के। तो इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ख दुलार। क्वेश्चन नंबर 9, बाइबिल शब्द कौन प्रकार कर संज्ञा है के? बाइबिल शब्द कौन प्रकार कर संज्ञा है के? दोस्तों बाइबिल क्या है? एक ग्रंथ है, एक ग्रंथ का नाम है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ख व्यक्तिवाचक संज्ञा। दोस्तों व्यक्तिवाचक संज्ञा क्यों है? किस, क्योंकि बाइबिल बोलने से हमें किसी एक खास ग्रंथ के बारे में पता चलता है, इसलिए यह है एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्वेश्चन नंबर 10, व्यक्तिवाचक संज्ञा कर उदाहरण कौन शब्द टा है के? व्यक्तिवाचक संज्ञा कर उदाहरण कौन शब्द टा है के? तो आप देखिए चारों ऑप्शन, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन का आसाम। आसाम व्यक्तिवाचक संज्ञा क्यों है? क्योंकि इससे हमें किसी एक खास जगह के बारे में पता चलता है, इसीलिए आसाम व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्वेश्चन नंबर 11, जातिवाचक संज्ञा कर उदाहरण कौन शब्द टा है के? जातिवाचक संज्ञा कर उदाहरण कौन शब्द टा है के? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन का गाय। गाय क्यों है? क्योंकि गाय बोलने से दुनिया की सभी गायों का बोध हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 12, मेला शब्द कौन प्रकार कर संज्ञा है के? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ग समूहवाचक। दोस्तों मेला में क्या होता है? बहुत सारे लोगों का समूह होता है, इसलिए इसको समूहवाचक संज्ञा कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 13, द्रव्यवाचक संज्ञा कर उदाहरण है के? तो द्रव्यवाचक संज्ञा किसे कहा जाता है? वैसा वैसा वस्तु जिसको गिना नहीं जा सकता है, बल्कि उसको वजन किया जाता है, तोला जाता है या उसको मापा जाता है, तो वो कौन सा है? इसका सही उत्तर ऑप्शन का सोना। क्वेश्चन नंबर 14, नदी शब्द टा कौन प्रकार कर संज्ञा कर उदाहरण है के? तो नदी क्या है? इसका सही उत्तर ऑप्शन ग जातिवाचक संज्ञा। स्वर्णरेखा शब्द टा कौन प्रकार कर संज्ञा है के? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा, ऑप्शन ख। क्वेश्चन नंबर 16, हरियाली शब्द कौन प्रकार कर संज्ञा है के? हरियाली, हरियाली से हमें क्या पता चलता है? किसी भी मतलब क्या, कोई भी जैसे जैसे किसी भी वस्तु की उसकी अवस्था के बारे में हमें पता चलता है। जैसे बगीचा में हरियाली है, तो ये क्या बता रहा है? बगीचा की, बगीचा की विशेषता बता रहा है। तो ये कौन सा है? इसका सही उत्तर हो जाएगा हरियाली एक भाववाचक संज्ञा है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ख, भाववाचक। तो दोस्तों ये थे आज, यह था आज का वीडियो और आज के वीडियो में हमने देखा nagpuri के संज्ञा से संबंधित कुछ objective questions। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।